आपके लाइब में क्या कुछ होने वाला है आप कौनसी एनरजी में रहेंगे क्या एक्षन लेना है आपको एंजल्स की तरब से क्या गाइडन्स है क्या एड़वाई से वो सब हम अभी जानेंगे कि एक टाइमलेस जेनरल रेडिंग है तो हो सकता है सब के साथ रेजनेट ना करें क्योंकि सब लोगों की वाईब्स एनरजी फ्रिक्वेंसी सिच्वेशन सेम नहीं है तो जो ही चीज आप लोगों के साथ रेजनेट करता है उसी चीज के साथ आप अपली खुशी खुशी अपने संतेगी में आगे बरें डिसिप्लिन का होना हम सब के लाइब में बहुत साथ ज़रूरी है जो काम कर रहे हैं या करेंगे वो डिसिप्लिन के साथ करें आप इसे कुछ लोगों के साथ यह वरिजनित कर सकता है कि आपके पेरंस चाहते हैं कि आपकी शादी कही और हो लेकिन आप किसी और को चाहते हैं लेकिन वो इनसान आपको कमिट्मेंट नहीं दे रहे हैं तो आप सोच में बरगे कि अब क्या करना चाहिए तो यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए ये संदेशे की मूव आन करें आपके फैमली जहां चाहते हैं वही आप शादी करें वही आपके लिए सही होगा आप इसे कोई-कोई सर्थ लब एनरजी में आ रहे हो आप प्यार चाहते हो आप चाहते हो कि कोई परसन आपसे प्यार करें आपकी क्यार करें आप उनके साथ अपनी बाते शेयर कर सकें आपको सपोर्ट करें इनसान आते हैं आते हैं आप मिलते हो बात चीद करते हो लेकिन बहुत शॉर्ट टाइम के लिए उसके बाद सेपरिट हो जाते हो आप जैसा परसन चाहते हो वैसा परसन आपको मिलता नहीं है आप मैंने वेस्ट नहीं कर पा रहे हो आपको हीलिंग की जरुरत है हो सकता है कुछ लोगों के लाइफ में पास्ट में ऐसा कुछ हो आ है जिससे आप बहार नहीं आपा रहे हो एक माइनसेट कर लिया है आपने जो आप दिखा रहे हो बाहर कि आप वो सोच नहीं ही रहे हो लेकिन कही ना कही आप टर रहे हो आपके अंदर doubt है आप सोचते हो negative ऐसा mindset आपने बना लिया है तो आपको immediately healing की जरुवरत है relationship healing की जरुवरत है आप एक काम कर सकते है scripting करें script writing करें जो आप चाहते हो जैसे person को आप manifest करना चाहते हो present में उसे लिखें कि आप उसे मिल रहे हो वो person ऐसा है आपसे बहुत प्यार करते है खयाल रखते है आपका ऐसे करके आपको लिखना है present में एक या दो page में आप लिखें script writing करें इससे आपको बहुत अच्छी result मिलेगी आप अपने पसंदीदा partner को manifest कर पाओगे do something to change your energy do something different allow yourself अब limited zone पे चले गए हो उस limitation से बहाँ निकले change नहीं चाहते होगा नया कुछ नहीं चाहते हो डर रहे हो डरने से कुछ आसिल नहीं होता है explore करें आपको जो calling आ रहे है न उससे सुने उससे follow करे बहुत सारी positivity आप attract कर रहे हो आपके अंदर potential है उससे पैचानिए expect कीजिए जो आप manifest करना चाहते है आपकी जो manifestations है वो बहुत ही तेजी से आने वाले हैं क्योंकि आप बहुत ही सादा spiritually काम कर रहे हैं बहुत तेजी से grow कर रहे हैं आप आप एक goddess energy में हो divine guidance divine protection आपके साथ है impossible से impossible काम आप possible कर सकते हो और ये आप करके दिखाओगे भी trust the seas of a novel and universe stay positive stay happy stay blessed thank you राधे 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 लगए औरгаई जाधे झाओ लाधे आवे से एक बाले मनन oficial